क्रिश करेगा बिंदिया को प्रपोज, पायल के सुनकर उड़ेंगे होश। कलर्स चैनल पर आ रहे सीरियल suhaagan के आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाला है बड़ा ट्विस्ट। लेकिन उससे पहले मैं हूं जानवी, वेलकम करती हूं आपका चैनल की तरफ से। शो की कहानी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं कि किस तरीके से जो बिंदिया है वो क्रिश के कई बार अपमान करने के बावजूद क्रिश के साथ ही थी, उसके दुख दर्द में उसके साथ थी। पायल जो थी हमेशा खुशियों में साथ थी और अब क्रिश को ये बात समझ में आ गई है, जहां पर हमें लगता है कि बाबूजी और अम्मा जी का प्लान कामयाब होता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल हम देखते हैं कि किस तरीके से जब से बिंदिया ने क्रिश को ये कहा है कि अब उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अपना रिश्ता क्रिश के साथ तोड़ देती है, तभी से क्रिश को फर्क पड़ना शुरू हो जाता है। उसे हर जगह बिंदिया दिखाई दे रही है, बिंदिया को देखकर उसे कुछ अलग ही हो जाता है। पायल को देखकर वो खुश तो होता है, लेकिन बिंदिया उसके साथ दुख दर्द में होती है तो क्रिश को ये सब बहुत अच्छा लगता है। क्रिश इस बात को खुद कबूल करता है और बोलता है कि पहले ऐसा नहीं था, पहले मैंने तुम्हारा कई बार अपमान किया लेकिन तुम फिर भी मेरे साथ खड़ी रही, मैंने इतनी बार तुम्हें धकेला लेकिन फिर भी तुम मेरे पास ही रही। अब ऐसे में जब तुम मुझसे दूर चली गई तब मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। क्रिश करने वाला है बिंदिया को प्रपोज, अम्मा जी और बाबूजी की चाल हो चुकी है कामयाब। जिस तरीके से बाबूजी और अम्मा जी इस बात को सुन लेते हैं कि भाई क्रिश ने बिंदिया को ये कह दिया है कि अब जो है मुझे समझ आ गया है कि तुम्हारी दूरी से मुझे कुछ हो रहा है और जब तुम पास थी तब मैं तुम्हारी कदर नहीं करता था। तो यहाँ पर क्रिश बताता है बिंदिया को अपने दिल की बात कि तुम मुझे हर जगह तो दिखाई दे रही हो, पायल ठीक है खुशियों में साथ रहती है, खुश रहता हूँ, लेकिन तुम्हारे साथ दुख दर्द बांट लेता हूँ और तुम भी मेरे दुख दर्द को समझती हो। अब ऐसे में जब ये पायल सारी बातें सुनती है तो पायल को तो बहुत बुरा लगता है और बिंदिया क्रिश की बातों पे यकीन ही नहीं करती। लेकिन यहाँ पर अम्मा जी और बाबूजी जो हैं वो एक दूसरे से हाई फाई करते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि इन दोनों का प्लान कामयाब हो रहा है। अब ऐसे में बिंदिया का क्या डिसीजन होगा ये देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। जी हाँ, आने वाले एपिसोड में आप यही देखेंगे कि हर जगह क्रिश को ऐसा लग रहा है बिंदिया ही है और यहाँ पर क्रिश अपने आप से ही सवाल करता है, अरे मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है कि मुझे हर जगह बिंदिया ही दिखाई दे रही है। अब ऐसे में जब क्रिश से रहा नहीं जाता तो क्रिश अपने दिल की बात बिंदिया से कह देता है। लेकिन अब सवाल यही है, क्या बिंदिया क्रिश की इस बात को समझेगी या फिर बिंदिया को लगेगा क्रिश फिर से ऐसा ही कुछ करके मुझे जो है एक बड़ी चुनौती देगा या मुझे फिर से बेइज्जत कर देगा। वैसे आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर, क्योंकि जो पायल का चेहरा है ना वो तो काफी ज्यादा गुस्से में तिलमिला चुका है, क्योंकि पायल जो है नहीं चाहती थी क्रिश और बिंदिया कभी एक हो। कमेंट सेक्शन में अपनी राय बताइए और कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब।